यही मेरा कहना है कि अगर समान नागरिक संहिता आती है तो वो हिंदू, जैन, सिख, पारसी, बौद्ध, सब मुस्लिम सबको, अगर नहीं आती है तो हिंदू, सिख, जैन, पारसी, बौद्ध को सबको अपने हिसाब से आज़ादी मिले, अपनी परंपरा, अपनी रीति, अपनी पद्धति के अनुसार मिले। हमारे समाज में भी ऐसा नहीं हम दो हमारे दो, ये परोसा गया आज़ादी के बाद। इतिहास हमारा बहुत महान है। राजा दशरथ, राजा दशरथ के हम मनुवाई कहे जाते हैं, हम उनकी संतान कहे जाते हैं, हम हर वर्ष दीपावली और रामनवमी मनाते हैं। तो हमारे राजा दशरथ के पुत्र प्रभु श्री राम, भरत, शत्रुघ्न, लक्ष्मण, राजा दशरथ की कितनी रानियां? चार रानियां। बहुविवाह पद्धति थी, सब स्वीकार करते हैं, सब मानते हैं, सबने देखा है, सबने जाना है। हमने तो अपने पे बैन लगा लिया, हमने तो अपने पे पाबंदी लगा ली, लेकिन हम तो दो, हम दो हमारे दो रह गए। और कुछ लोग जैसा कि कहते हैं, आप जैसे प्रबुद्ध पत्रकार, कि वहां हम पांच और हमारे पच्चीस हो गए। जो Hindu Code बिल सन 1950 में नेहरू जी के समय आया, उसके बाद क्या था? यही जिस तरह से समान नागरिक संहिता आ रही है, वो अगर हिंदुओं पर ही लागू होगी तो ये तो पहले से 1950 से ही लागू कर चुके थे मोदी जी, वो नेहरू जी। सन 1950 में जब नेहरू जी प्रधानमंत्री थे, उसी के बाद से हिंदुओं पर लागू हो गया। और उसके लागू होने के बाद माननीय सर्वोच्च न्यायालय के और माननीय राज्यों की ऑनरेबल हाई कोर्ट्स के कितने जजमेंट आए जो डाइवोर्स के लेके, महिलाओं के भरण पोषण मेंटेनेंस को लेके, बच्चों के उत्तराधिकार गार्जियनशिप को लेके, कस्टडी को लेके, वसीयत को लेके, पार्टीशन को लेके, प्रॉपर्टी डिवाइडेशन को लेके, विभाजन को लेके, वसीयत को लेके इतने कानून आए जिनके आधार पर हिंदू ने माना, हिंदू लगातार मानता रहा, उनको पूरी शिद्दत के साथ मानता रहा, कटिबद्धता के साथ मानता रहा, कानून में विश्वास करता है, माननीय अदालत पर विश्वास करता है, नियम में विश्वास करता है, चलता रहा। जबकि मुस्लिम पर्सनल लॉ के चलते कोई भी चीज़ें लागू नहीं हुई, उनके उनके अधिकार रहे, उन्होंने नहीं माने, उनके अपने अधिकार रहे तो उन्होंने इस माने नहीं। Hindu Code बिल बना 1950, लेकिन उन्होंने अपने हिसाब से चलाया, अपने हिसाब से लागू किया, उन्होंने इस पर माने नहीं। और यही कारण था, आपको इसका सबसे बड़ा उदाहरण जीवंत और ज्वलंत दूंगा, जो इतिहास में भी है, जागृत भी है, सभी लोग जानते हैं, फिल्म इंडस्ट्री मुंबई से जुड़े हुए हैं और ऐसे अभिनेता का नाम ले रहा हूं जो फिल्म स्टार उस समय के धर्मेंद्र, बहुत बड़े सुपरस्टार रहे और उस समय की टॉप हीरोइन रही हेमा मालिनी। तो जब हेमा मालिनी को भी Hindu Code बिल के लिए वजह से ही, उसी की वजह से बचने के लिए जब उन्होंने शादी की, क्योंकि वो Hindu Code बिल से बंधे हुए थे, अगर वो मुस्लिम पर्सनल लॉ से बंधे होते, अगर उससे जुड़े होते तो उन्हें कुछ बनने की जरूरत नहीं, या वो अपने मन से पसंद करने का अधिकार रखते कि हम अपने मन से पसंद कर लें, ऐसा भी उनके पास नहीं था, इसलिए उन्हें बनना पड़ा Hindu Code बिल से बचने के लिए धर्मेंद्र को बनना पड़ा दिलावर खां और हेमा मालिनी को बनना पड़ा आयशा बी। जब वो बनी तब उन्होंने उसको निकाह के रूप में किया और स्वीकार किया। आज भी जोड़ी फिल्म इंडस्ट्री में है, उनसे बच्चे हुए, बॉबी देओल, सन्नी देओल और वो सब, ये सब बच्चे हुए। हेमा मालिनी जी से दो बेटियां हैं। ये सब आगे की वंशबेल बढ़ी। सत्तर साल से हिंदुओं को Hindu Code बिल के अनुसार ही लगातार चलाया जा रहा है। उन्हें उसी के अनुसार पाठ पढ़ाया गया, उसी के अनुसार माननीय अदालतों ने निर्णय लिए, उसी के आधार पर वो मानते रहे, उसी के आधार पर समाज मानता रहा। और इसका यही परिणाम था कि उन्हें बता दिया गया हम दो हमारे दो, हम दो हमारे दो किसने माना? हम दो हमारे दो सिर्फ हिंदू ने माना। किल सिर्फ हिंदू माने माना कि हम दो हमारे दो पे वो चल पड़ा, वो उसी पर लीक का फकीर हो गया, वो चल पड़ा, उसने उससे नहीं बढ़ा और उससे वो घटा। पहले था हम दो हमारे दो, अब आ गया हम दो हमारे एक, मतलब दो भी खत्म हो गए हमारे एक। और इस हम दो हमारे दो खत्म होने से और हम दो हमारे एक आने से भी क्या हुआ, रिश्ते खत्म हुए। जब एक ही भाई बेटा है तो चाचा कौन बनेगा उनमें से, बड़े होके ताऊ कौन बनेगा, बड़ा भाई छोटा भाई उन बच्चों का कौन बनेगा, चाचा ताऊ, मामा मौसा फूफा बुआ बहनों, ये सब कितने रिश्ते खत्म होते चले गए। जब ये ज्यादा होते थे तो ज्यादा रिश्ते होते थे। अब आप देख रहे हैं हम दो हमारे दो खत्म हुआ, फिर हम दो हमारे एक आया, और अब समाज ने, पाश्चात्य सभ्यता ने, हमारे देश की संस्कृति ने, हमारे देश के वेस्टर्नाइजेशन ने वो हम दो का भी चक्कर खत्म कर दिया। पहले तो हम दो गठबंधन में थे, शादी के सप्तपदी के फेरे थे, सात फेरे थे, कस्में थी, वादे थे, संस्कार थे, विवाह था, परंपरा थी, रीति थी, रिवाज थी, पद्धति थी। हमारे धर्म कहता था कि शादी है, विवाह है, बड़ा पवित्र कार्य, हम बंधे रहेंगे। अब पता नहीं हम दो में से भी कब अकेले रह जाएं, कब ब्रेकअप हो जाए, कब डाइवोर्स हो जाए, कब कौन कहां किसके साथ लिव इन में रहने लगे जाके।
ये चीजें बढ़ने लगी हैं, दूरियाँ बढ़ने लगी हैं। उच्च पद पर बेटी को बढ़ाया गया, बे, बेटी को पढ़ाया गया, फिर कुछ लोगों ने बहू को भी पढ़ाया, बहू को भी बढ़ाया, बहू को भी आगे बढ़ाया। जब वो आगे पढ़ी तो अभी आपने देखा एसडीएम साहिबा जैसा प्रकरण, वो बेचारा चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी था, हम दो थे, दो बच्चियाँ थी, हम दो हमारे दो बने, अब वो हम दो बच्चियों को भी ले गई, अब वो अकेला रह गया, हम अकेले थे अकेले ही रह गए। अब ये चल रहा है। सभ्यता संस्कृति टूट रही है, परंपरा विवाह पद्धति खत्म हो रही है, समाज तो गर्त में जा रहा है, लेकिन UCC समान नागरिक संहिता इस देश की जरूरत है। जैसा उसका नाम है तथा नाम तथा गुण, समान नागरिक संहिता। क्या इस देश में लोग ये नहीं कहना चाहते कि हम सब समान हैं, हम सब बराबर हैं, हम सब एक हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जैन पारसी सब एक? केवल नारा लगता है कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जैन पारसी भारत में सब भाई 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 केवल कहा कहने के लिए है, किताबों में लिखने के लिए है, 15 अगस्त और 26 जनवरी पे गीत गाने के लिए है, व्यवहार में नहीं है। कहाँ है भाई भाई? होना चाहिए। तो हिंदू समाज, मुस्लिम समाज, इस्लाम धर्म, मुस्लिम धर्म, जो भी हैं, उन सबके लिए अच्छी बात है। जो भ्रांतियाँ पैदा की जा रही हैं, जो लोगों को गुमराह किया जा रहा है, जो भटकाया जा रहा है, वो उचित नहीं है। आप डिमेरिट्स और मेरिट्स के आधार पर विरोध कीजिए। अगर कोई कमी है तो आप विरोध करिए, आप अपना दीजिए। जो सुधार है, जो बदलाव है, आप परिवर्तन चाहते हैं, बदलाव चाहते हैं, कुछ नया बुद्धिमानी देना चाहते हैं, दिमाग देना चाहते हैं, अपनी योग्यता देना चाहते हैं, अपनी नॉलेज है आपके पास, दीजिए, कोई मना नहीं कर रहा। लॉ कमीशन उस पर खोल दे, दरवाजे खोल के वो तो स्वीकार कर रहे हैं, खोल के दरवाजे, मेल ईमेल दे के कि हाँ साहब ये हमारी ईमेल आईडी है, आप अपने दिल खोल के सुझाव दीजिए और हम उस पर देखेंगे, लागू करेंगे, उस पर चर्चा होगी। लॉ कमीशन बात कर रही है। और सबसे बड़ी बात, उत्तराखंड तो हमारा देश का ही है, एक राज्य है, अच्छा राज्य है। धामी साहब बहुत योग्य बुद्धिमान हमारे तो साथी हैं, हम लोगों ने साथ साथ लॉ किया, लॉ के छात्र रहे हम लोग साथ साथ धामी जी, तो उन्होंने भी तो उत्तराखंड में लागू करने का काम किया, उसको आगे बढ़ाया। सबसे पहला राज्य बनेगा इस देश में उत्तराखंड, जो समान नागरिक संहिता को लागू करने जा रहा है। मध्य प्रदेश में भी चर्चा चल रही है और पूरे देश में भी चर्चा चल रही है। सभी लोगों ने अपनी बात कही, लेकिन कुछ कट्टरता राजनीति करने वाले, जो कट्टर राजनीति करते हैं, वो इससे बच रहे हैं, वो सामने नहीं आना चाह रहे हैं। अंदर अंदर वो भी चाहते हैं अच्छा हो रहा है, ठीक है, बढ़िया है, फायदा है, लेकिन गुमराह किया जाता है वोट बैंक के लिए, वोट का हित साधने के लिए, वोट बैंक को संभालने के लिए, अपनी धार्मिक राजनीति करने के लिए कि हमारे धर्म के नाम पर जो राजनीति चल रही है, जो धार्मिक कट्टरता के आधार पर हमारे पास भीड़ है, धार्मिक कट्टरता के आधार पर हमें चंदा मिल रहा है, धार्मिक कट्टरता के आधार पर हमें डोनेशन, सुख सुविधाएं और हमारी मजलिस हो रही है, वो धार्मिक कट्टरता के आधार पर कुछ भी नहीं होना चाहिए। अब देखिए आप शरीयत, शरीयत बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर शरीयत की बात करें, जैसा कि शरीयत सऊदी अरब में माना जाता है, ईरान इराक में माना जाता है, उन देशों में जहां मुस्लिम ला लागू है, मुस्लिम पद्धति लागू है, लेकिन वहां पर तो शरीयत लागू है, लेकिन भारत में मुस्लिम पर्सनल लॉ तो लागू है, लेकिन भारत में शरीयत के अनुसार क्रिमिनल लॉ लागू नहीं है। क्रिमिनल लॉ में हम तो तीन सौ उनासी, थ्री सेवेंटी नाइन चोरी और माल बरामद की सजा को तीन साल मानेंगे, हाथ काटना नहीं मानेंगे। अब वहां की शरीयत क्या कहती है? चोर हाथ काट दो, बलात्कारी कास्ट्राइजेशन कर दो, हत्या गर्दन काट दो, ये किया इसने वो काट दो। शरीयत का तुरंत just at present, no trial, no investigation, तुरंत दंड। यहां क्या कहता है? मूल अधिकार, संविधान, मानवाधिकार, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, बाल विकास आयोग, महिला आयोग, यहां ये आयोग के आ जाते हैं, यहां शरीयत नहीं है। यहां पाश्चात्य सभ्यता को भी स्वीकार कर लेते हैं, मिक्स कर लिया है, वो नहीं स्वीकार करते। वहां, वहां शरीयत कठोर है। यहां सीआरपीसी चाहिए, नहीं साहब नब्बे दिन में चार्जशीट आएगी तो आएगी, नहीं आई क्यों नहीं आई? अरे वहां चार्जशीट की बात करो ना, वहां सीआरपीसी की बात करो ना, वहां आईपीसी की बात करो ना, वहां के कानून की बात करो ना, नहीं, वहां शरीयत, यहां कानून में शरीयत नहीं, सजा में शरीयत नहीं, ट्रायल में शरीयत नहीं, दंड में शरीयत नहीं। यहां जेल से लोग मोटे होके आते हैं, जेल से लोग गैंग चलाते हैं, जेल से लोग अपना रैकेट चलाते हैं पूरा, जेल से लोगों की वसूली हो रही है, जेल से लोगों का धंधा चल रहा है। तो इस तरह से समान नागरिक संहिता लागू हो तो पूरी तरह से इतनी तैयारी के साथ लागू हो, इतनी संवैधानिक तरीके से लागू हो। अगर वो लचर लवैये से लागू होगी, अगर लचड़ पचड़ तरीके से लागू होगी, कंप्लायंस नहीं होगी, तो ये भी मजाक की पात्र बन जाएगी, ये भी इतिहास में फिर काला दिन बन के रह जाएगा। इसलिए सुनहरा दिन रहे, सोने की चिड़िया जगतगुरु बने, दुनिया में नाम हो, लेकिन वो धरातल पर दिखना भी चाहिए।